Hello students, I hope आप सभी बढ़िया होंगे। AKTU counselling date क्या है 2023 में यदि आपको एडमिशन चाहिए, खासकर जो btech के स्टूडेंट हैं जिन्होंने जेईई मेन 2023 की परीक्षा दिया है और उनका रिजल्ट भी आ चुका है और उनको एडमिशन चाहिए AKTU affiliated किसी भी कॉलेज में, मेन कैंपस में तो btech नहीं होता है, लेकिन AKTU affiliated top government college, जिसमें मैंने आपको कल ही अभी एक कॉलेज का रिव्यू भी दिया था, केएनआईटी सुल्तानपुर के हाईएस्ट पैकेज के बारे में चर्चा किया गया था। कैंडिडेट बहुत अच्छे अच्छे कॉलेज हैं, गवर्नमेंट कॉलेज है जहां पर 100% प्लेसमेंट है AKTU में, उन सभी की आपको काउंसलिंग करना है। तो आपकी काउंसलिंग डेट क्या है, साथ में CUET, UG और PG के जो कैंडिडेट हैं जिनका एग्जाम हो चुका है या फिर अभी एग्जाम चल रहा है CUET PG के जो कैंडिडेट हैं, तो अब उनके मन में सवाल है कि मेरी काउंसलिंग कब होगी। कंप्लीट डिस्कशन मैं करने वाला हूं, कंप्लीट आपके प्रोसेस का डिस्कशन करूंगा, आपकी डेट क्या है काउंसलिंग का इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप लोग सब्सक्राइब करके जरूर जुड़ें, क्योंकि यहां पर आपको CUET, UG, PG और साथ में btech जो कि यूजी कोर्स ही है लेकिन वो जेईई मेन के थ्रू होता है, उसकी भी counselling related update step by step complete process आपको स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। आने वाले टाइम में आपको एडमिशन दिलाने तक, आपको कॉलेज पहुंचाने तक ये चैनल आपके साथ जुड़ा रहेगा, आपके साथ हम बने रहेंगे, तो इसीलिए आप लोग अभी सब्सक्राइब करके जुड़े। चलिए स्टार्ट करते हैं। बात आती है सबसे पहले आपके काउंसलिंग के लिए क्या प्रोसेस। कैंडिडेट आप जेईई मेन 2023 में अपीयर हो चुके हैं या फिर CUET, PUG या PG की परीक्षा आप दे चुके हैं, तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, एक वेबसाइट है, इसको आपको याद रखना है। AKTU counselling के लिए सभी टेक्निकल कोर्सेज के लिए U P T S C dot admissions dot N I C dot in screen पर भी आपको दिख रही है। ये साइट है आपकी ऑफिशियल साइट है आपकी काउंसलिंग के लिए। काउंसलिंग के सभी प्रोसेस इसी पर कंप्लीट होंगे। इस साइट पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको अपना पर्सनल डिटेल फिल करना होगा। साथ में जो आपका रैंक है, जो आपका रोल नंबर है, वो आपने जेईई मेन का एग्जाम दिया हो या फिर CUET, UG या PG का आपने एग्जाम दिया हो, तो आपके पास जो आपका एप्लीकेशन नंबर और रोल नंबर है उसके साथ आपको लॉगिन करना होगा और अपना फॉर्म फिल करना होगा। एक हजार रुपए की पेमेंट आपको रजिस्ट्रेशन के लिए देना होगा, तभी आपकी काउंसलिंग एक्सेप्ट की जाएगी AKTU की तरफ से। इसको आप ध्यान रखेंगे। साथ में आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। कैंडिडेट कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने होंगे ये भी आपके मन में सवाल है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके पास कोई भी आपका एक आईडी प्रूफ होना चाहिए, आपका फोटोग्राफ, आपका सिग्नेचर, आपका कास्ट सर्टिफिकेट। यदि आप रिजर्वेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास आपका कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए, ईडब्ल्यूएस होना चाहिए। यदि आप उसके लिए एप्लीकेबल हैं, आपको ईडब्ल्यूएस देना है, आप उस कैटेगरी में आते हैं तो आपको वहां पर ईडब्ल्यूएस देना होगा। आपकी प्रीवियस ईयर की मार्कशीट होनी चाहिए। यदि आप लेटरल एंट्री में एडमिशन लेते हैं तो आपके पास डिप्लोमा की मार्कशीट होनी चाहिए। यदि आप फर्स्ट ईयर एडमिशन है तो आपके पास ट्वेल्थ और टेंथ की मार्कशीट होना चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। साथ में जब आपका रैंक कार्ड आ जाएगा, जब आपका सीयूईटी का रिजल्ट आ जाएगा जो कि अभी नहीं आया है, वो रैंक कार्ड भी आपके पास होना चाहिए। और भी ढेर सारे डॉक्यूमेंट हैं जो आपको फिजिकल रिपोर्टिंग में देने हैं। अभी तक जो मैंने आपको डॉक्यूमेंट बताया ये सारे डॉक्यूमेंट आपके अपलोड होंगे और इनका ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगा। और कुछ डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको फिजिकल रिपोर्टिंग के टाइम पर करना होगा। ये तो बात हो गई कि आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, मैं सब कुछ आपको सिखाऊंगा जब आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी। कैंडिडेट AKTU की जो काउंसलिंग है वो सबसे लास्ट में AKTU की काउंसलिंग ही लगभग स्टार्ट होती है, तो इस चीज में अभी वक्त है आपके पास, आप लोग अपने डॉक्यूमेंट दुरुस्त रखें, सारी चीजें आप रखें और साथ में एक चीज का आप जरूर ख्याल रखें, इनकम सर्टिफिकेट आपके पास 1 अप्रैल 2023 के बाद का ही होना चाहिए। इसको आप जरूर ख्याल रखेंगे कि 1 अप्रैल 2023 के बाद का ही इनकम सर्टिफिकेट चलेगा। साथ में जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं उनका भी जो कास्ट सर्टिफिकेट रहेगा वो 1 अप्रैल 2023 के बाद का ही वैलिड होगा AKTU की काउंसलिंग में। वैसे तो सभी यूनिवर्सिटीज की काउंसलिंग में ये चीज होती है कि 1 अप्रैल 2023 के बाद का ही आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो वैलिड होगा। एससी के जो कैंडिडेट हैं वो पुराना सर्टिफिकेट दे सकते हैं, लेकिन जो ओबीसी कैंडिडेट या फिर जो जनरल के कैंडिडेट हैं जो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट दे रहे हैं वो भी 1 अप्रैल 2023 के बाद का ही देंगे। अब बात आती है कि आपकी ये काउंसलिंग स्टार्ट कब से होगी। तो कैंडिडेट btech कोर्स में यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं AKTU में तो आपकी जो काउंसलिंग है वो 20 जून से स्टार्ट हो सकती है। और CUET, UG और PG के जो कैंडिडेट हैं उनकी काउंसलिंग जून 2023 में नहीं स्टार्ट होगी, उनकी काउंसलिंग जो होगी वो जुलाई महीने में जाएगी, जुलाई के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में उनकी काउंसलिंग स्टार्ट होगी। अभी भी आपके पास वक्त है, यदि आपका कोई भी डॉक्यूमेंट है जिसमें आपको कोई भी करेक्शन करना है तो आप लोग करेक्शन करें, उसके बाद आप लोग अप्लाई करेंगे जब आपका लिंक आएगा। तो CUET, UG और PG के जो कैंडिडेट हैं उनके पास अभी वक्त है, बिल्कुल परेशान ना हो आप। जैसे ही कोई अपडेट होती है आपको इस चैनल से दी जाएगी, जैसे आपकी काउंसलिंग स्टार्ट होती है, जो भी प्रोसेस होगा, जो भी न्यू चेंज होंगे डॉक्यूमेंट को लेकर या भी कोई भी बदलाव होता है इसमें, तो मैं आपको बताता रहूंगा। साथ में आप लोग कॉलेज रिव्यू के लिए जुड़े रहें, मैं अलग-अलग कॉलेजेस का आपको रिव्यू देता हूं कि जिनमें आपको एडमिशन लेना है। टॉप जो कॉलेज है, टॉप गवर्नमेंट, टॉप प्राइवेट, सभी कॉलेज का रिव्यू मैं आपको इस चैनल पर देने वाला हूं। बने रहें आप लोग इस चैनल के साथ और आप लोग कमेंट में जरूर बताएं कि वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा। साथ में आप बताएं कमेंट में हमें कि आप किस कॉलेज का रिव्यू चाहते हैं, आने वाली वीडियोज में मैं आपको किस कॉलेज का रिव्यू दूं, किसमें आप जाना चाहते हैं, कौन सी आपकी यूनिवर्सिटी है, कौन से आपके कॉलेज हैं जो आपके फेवरेट हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye, love you all, नमस्कार।